अभी अभी BPSC ने आज कुछ दिर पहले ही एक इंपोर्टेंट नोटीस आपको बताया है इसमें क्या होना है और यह आपके एडवर्टीजमेंट नंबर दो और चार के लिए है यानि कि तीन वीच में सम्मीली तो होगा तो आगे देखते हैं क्या बोला है BPSC ने तो हम इसको सबसे पहले ओपेन कर लेते हैं डाउलोड कर लेते हैं इसको यहाँ पर कुछ इंपोर्टेंट ओसनों ने आपके नोटीस दिये हैं तो यह आपको समझना ज़रूरी है ठीक है ना आपको आपको लिखा गया विग्याप कि बिग्यापन संख्या 2 2017 सहाय कभियंता असायनी की परिक्षा दिनांक 15 देख रहे हैं आप लोग यहाँ पर आपके लिए इंपोर्टेट है 15 सनिवार को तथा आपका जिट दिया गया है कि आपका जो बिग्यापन संख्या इतना है और इतना का जो है आपका परिछा दिन को जो आपको प्रोब्लेम हो रहे थी कि पटना में कि बाहर है तो यह पटना जिला मुखाले में ही अवस्तित परिच्छा के इंजर पायोजित होगी और उक्त दोनों तीछियों को आयोजित परिच्छा में समान पत्र यानि कि जेनल पेपर यहाँ बहुत सारे लोगों को इसका विड़ा उड़ा रहा है कि जेनल पेपर क्या है तो वही पेपर है फ्रेंड्स जेनरल इंजिनेरिंग और जेनरल साइंस का विसाई की परिच्छा ली जाएगी जिसमें आपके एकस्तो पचास अब्जेक्टिव टाइप प्रश्न होंगे ठीक है दूसरा बात बताया देखते हैं इसका क्या है अविर्थी को डांक से बाई पोस्ट परवेश पत्र नहीं भेज़े जाएंगे और एक और क्या है यहाँ पर बिग्यापन संख्या 2-2017-3-2017-4-2017 के अंतरगत यह आपके लिए इंपोर्टेंट है यह आप नोटिस को जरूर देखें आवेधन प्र आपके पात्ता को नहीं निदारत करता है आपके द्वारा मूल अवेधन में की गई प्रविष्टी एवं उसमें संबंदित कागजात में किसी प्रकार की भींता रहने पर उमधवारी रद की जा सकती है ठीक ना अगर आपके दो आप जो डॉक्मेंट प्रवाइड करोगे अगर किसी तरह का आपका उसमें लगेगा उनको की प्रोब्लम है तो आपकी उमिद्वारी वहाँ पर रद कर दे सकते हैं ठीक ना अब तो आप त्यारी रहो कि जाए क्योंकि पेपर आपको होने वाला है पुरा आप BPSC ने भी कंफर्म कर दिया है और जो साइट निव आण्ess नहीं हो दुसरा सबजक्त का तियारी करें दूसरे एकजाम का त्यारी करें तो इस वीडियो को मादम से मेरे को यहीं बताना था